नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य ज्ञान प्रकाश स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने संस्था मार्गदर्शनम् aholisticguidance के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक नई जानकारी दर्शन के विषय में। दर्शन क्या है और उन दर्शनों के प्रवर्तक आचार्य कौन हैं और सभी का प्रमुख सिद्धांत क्या है। तो दोस्तों, दर्शन के विषय में जानने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करें एवं बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली सभी जानकारी आप तक पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके अपने मित्र बंधु भी इससे लाभान्वित हो सकें। तो आइए मित्रों, हम जानते हैं जैसा कि दर्शन के बारे में कहा गया है, दृश्यते ज्ञायते विचार्यते अनेन इति दर्शनम, अर्थात जिसके द्वारा देखा जाए, जाना जाए, अर्थात सद असद वस्तु का विचार किया जाए, उसे दर्शन कहते हैं। प्रारंभ से ही दर्शन दो धाराओं में विभाजित हुए देखे जाते हैं, जिनमें एक भारतीय दर्शन धारा है और दूसरी पाश्चात्य दर्शन धारा। भारतीय दर्शन धारा भी दो धाराओं में विभाजित है, पहला आस्तिक दर्शन धारा तथा नास्तिक दर्शन धारा। आस्तिक दर्शन धारा के छह विभाग हैं और नास्तिक दर्शन धारा के भी छह विभाग हैं। तो आइए आज हम आस्तिक दर्शन धारा के विषय में जानते हैं। आस्तिक दर्शन धारा में जो छह विभाग हैं वो हैं सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत। तो इनके हम जानेंगे कौन से आचार्य हैं। पहला सांख्य दर्शन है, उसके प्रवर्तक आचार्य हैं कपिल मुनि। दूसरा योग है, उसके प्रवर्तक आचार्य महर्षि पतंजलि। तीसरा है न्याय, इसके हैं महर्षि गौतम। चौथा है वैशेषिक, इसके हैं कणाद। पांचवा है मीमांसा, इसके हैं जैमिनी। और छठवां है वेदांत, इसके हैं महर्षि बादरायण। देखिए, मीमांसा में पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा भी कहा जाता है। पूर्व मीमांसा जो जैमिनी हैं और उत्तर मीमांसा वेदांत के आचार्य बादरायण। आइए अब हम देखते हैं सांख्य दर्शन के विषय में, जो सबसे प्राचीन दर्शन है। यह दर्शन निरीश्वरवादी दर्शन है और यह भारत का सबसे पुराना दर्शन है। जगत की उत्पत्ति प्रकृति से हुई है, न कि ईश्वर के द्वारा। और जगत की सृष्टि प्रकृति और पुरुष के संयोग से होना माना जाता है इस दर्शन के अनुसार। और ये सत्कार्यवादी दर्शन माना जाता है सांख्य दर्शन।
और योग दर्शन का जो सिद्धांत है वह ईश्वरवादी दर्शन है। निर्वाण प्राप्ति ध्यान और शारीरिक साधना से होती है इसमें। इसका जो प्रसिद्ध ग्रंथ है महर्षि पतंजलि कृत योग दर्शन है। उसका प्रथम सूत्र है योगश्चित्त वृत्ति निरोध, और ये छब्बीस तत्व मानते हैं। न्याय दर्शन की बात करें तो यह पूर्व रूपेण तर्क पर आधारित दर्शन है। इसमें तर्क एवं विश्लेषण द्वारा सत्य को जानने का प्रयास किया गया है। इसके अनुसार मोक्ष प्राप्ति ज्ञान से संभव है और इस दर्शन का प्रसिद्ध ग्रंथ न्याय सूत्र है। वैशेषिक दर्शन देखें तो परमाणुवाद का वर्णन सर्वप्रथम इसी दर्शन में हुआ था। यह एक स्वतंत्र भौतिक विज्ञानवादी दर्शन है। विशेष नामक पदार्थ की कल्पना के कारण इसे वैशेषिक दर्शन कहा जाता है और वैशेषिक दर्शन का जो प्रसिद्ध ग्रंथ है वो है वैशेषिक सूत्र। अब हम मीमांसा दर्शन देखें तो मीमांसा दर्शन का मुख्य लक्ष्य जो है वो है मोक्ष प्राप्ति करना और ये दर्शन वैदिक कर्मोपासना पर आधारित है। पारलौकिक सत्ता की मान्यता है इस दर्शन में और ये जो मीमांसा दर्शन है इसका प्रसिद्ध ग्रंथ है मीमांसा सूत्र। और अब हम दोस्तों अंतिम दर्शन की बात करेंगे जो वेदांत के नाम से जाना जाता है और उत्तर मीमांसा भी इसको कहते हैं। इसके प्रवर्तक आचार्य महर्षि बादरायण हैं। वेदांत का अर्थ है वेदों का अंत, अर्थात सारभूत। वेदांत शब्द उपनिषदों के लिए प्रयुक्त होता है। ब्रह्म के अतिरिक्त सब माया अवास्तविक है, ऐसा वेदांत सार का जो विषय है उसमें बताया जाता है। और इस वेदांत दर्शन का जो प्रसिद्ध ग्रंथ है वो है ब्रह्म सूत्र। तो दोस्तों ये रही आज के लिए आपकी जानकारी। दोस्तों कैसे अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको सभी नोटिफिकेशंस प्राप्त होते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इसका लाभ ले सकें। लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद, नमस्कार।